Hello everyone, Lakshay YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश में आई हुई स्पेशल एजुकेटर की एक नई रिक्रूटमेंट के बारे में। इसमें डिप्लोमा और बीएड दोनों को इन्होंने एलिजिबल किया हुआ है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सभी जनपद में अब एक के बाद एक आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल रहे हैं जो कि स्पेशल एजुकेटर की रिक्रूटमेंट को लेके हैं। तो इसी संबंध में एक नए जनपद से एक नया नोटिफिकेशन आया है। तो चलिए आज हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि कितनी पोस्ट आई हैं और किस-किस स्पेशलाइजेशन की पोस्ट है और कौन-कौन कैंडिडेट उसमें आवेदन कर सकता है। तो चलिए देखते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन कि कहाँ से आया है। जैसा कि आप ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख रहे हो, ये सेवा योजना पोर्टल पे आया हुआ है और इसमें बताया गया कि स्पेशल एजुकेटर की रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन है ये, जो कि बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से आया है। इसमें आवेदन करने की अंतिम तिथि इन्होंने बताई है तेईस एक दो हज़ार चौबीस और कुल रिक्तियाँ हैं इसमें सात, तो टोटल सेवन पोस्ट हैं जो कि ग्रेजुएशन और डिप्लोमा बोला है इन्होंने साथ में, जो कि होना चाहिए आपका मेंटल रिटार्डेशन में, और इसके अलावा ग्रेजुएशन प्लस आपने बीएड किया हो मेंटल रिटार्डेशन में। तो देख सकते हो आप, इन्होंने ग्रेजुएशन प्लस डिप्लोमा मांगा है। अगर आपने ग्रेजुएशन प्लस डिप्लोमा किया है तभी आप एलिजिबल हैं, अगर आपने ट्वेल्थ प्लस डिप्लोमा किया है तो आप एलिजिबल नहीं हैं। उसके अलावा अगर आपने बीएड किया है तो भी आप एलिजिबल हैं। और स्पेशलाइजेशन इन्होंने मांगा है कि आपका स्पेशलाइजेशन मेंटल रिटार्डेशन में होना चाहिए। तो आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं, आप में से जो भी साथी एलिजिबल हैं और आवेदन करना चाहता है तो आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा इन्होंने बताया कि जो कार्य का विवरण है, स्नातक हो, विशेष शिक्षा में दो वर्ष का डिप्लोमा या उसके अलावा आपके पास बीएड होना चाहिए जो कि मेंटल रिटार्डेशन में। इसके अलावा आपने या तो यूपी टेट पास किया हो या सी टेट, दोनों में से आपका एक उत्तीर्ण होना चाहिए और आपका आरसीआई में पंजीकरण होना चाहिए। आरसीआई में आपका रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है। तो अपेक्षित वर्ग में पुरुष और महिला सभी अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी इन्होंने बताई है पंद्रह नौ सौ पचास रुपये आपकी सैलरी होगी। न्यूनतम एज इन्होंने बताई है इक्कीस वर्ष, अधिकतम बताई है पैंतालीस वर्ष, जो कि जनरल कैटेगरी के लिए है। इसके अलावा अगर आप किसी अदर कैटेगरी में आते हैं तो आपको as per government rules benefit मिलेंगे। इसके लिए इन्होंने एक्सपीरियंस बोला है कि आवश्यक नहीं है और कार्यस्थल बताया है कि उत्तर प्रदेश राज्य के पीलीभीत जनपद से ये वैकेंसी आई है।
तो आप देख सकते हो ये जो वैकेंसीज़ का नोटिफिकेशन आया है ये पीलीभीत जनपद से आया है। तो जो भी उसके आसपास के साथी हैं या पीलीभीत से ही आप बिलोंग करते हैं और या कहीं से भी हैं, अदर स्टेट से भी हैं, तो भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी कोई कंडीशन नहीं है इसमें कि आपको यूपी का ही होना ज़रूरी है। अगर आप अदर स्टेट से भी हैं तो भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। जो भी साथी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफ़िल कर रहा है और फॉर्म फिल करना चाहता है तो फॉर्म फिल कर सकते हैं। आपके फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो चुके हैं और उसके बाद ये मेल के थ्रू या एसएमएस के थ्रू आपको इंटरव्यू के लिए सूचित करेंगे और आपको उसमें इंटरव्यू की डेट बता दी जाएगी। तो देख सकते हो ये पीलीभीत जनपद से भी नोटिफिकेशन आ चुका है। एक के बाद एक सभी जनपद से आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है। तो जो भी साथी इंटरेस्टेड हैं वो आवेदन कर सकते हैं। और ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.